राम राम, चैय स्री राम, बाबा साद्गी के चैनल पर आप सभी मित्रों का हार दिक अभिनंदन है अभी मैं आपको लेके आया हूँ विसरक गाउं, क्यों लेके आया हूँ यही आपको बताऊंगा यह है विसरक गाउं आप नजारा देखिए और मेरी बात सुनते रहेएगा पूर्व जनम में भगवान विसरु का द्वारपल जिसका नाम था जय और उसे सराप मिला था कि तीन बार वो राक्षा सियोनी में जनम लेगा एक लाख पुत्र और सवाल लाख नाती जिसके होंगे आप उसकी आयू का अंदाजा लगाईए यह है गाउं उस महापंडित महाविदाता चारों वेदों का ग्याता रसायन सास्त और जोटसी का महारती यह है उसकी मात्र भूमी तीन पत्नियों का स्वामी मंदोद्री दम्य मालिनी और तीसरे का किसी वेद में भी तहीबे भी जिक्र नहीं है लक्षमण को तीन शिक्सा देने वाला ज्यान परत बाते बताने वाला पहली बात बताई सुबकार्य को सीगराती सीगर जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कर लेना चाहिए और बुरे काम को जितना रोग सको जितना टाल सको उतना रोग देना चाहिए सत्रू और रोग को कभी भी छोटा ना समझें उससे कभी भी मिर्तियू हो सकती है और थीसरी यान पर बाजो बताई वो ये कि कभी भी अपनी गुप्त बात किसी को ना बताएं चाहे वो आपका कितना ही विश्वास पात क्यों ना हो तो अभी हम हैं विश्रक गाउं में अभी आपको अंदाजा लगिया होगा कि मैं किस महापंडित की बात कर रहा हूँ बड़ी बड़ी बिल्डिंगे यहां भी बननी सुरू हो चुकी है और यह हुए मंदिर है जहां मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ गूगल में मुझे दोगा दिया गया है यह है रावन मंदिर पुरस मुनी के पोते और विसरवा मुनी के पुत्र रावन उनका ये एरिया विसरवा गाउं उनका जनमस्थान है जहां वो पैदा हुए थे आपने रावन के बहुत नाम सुने होंगे लेकिन उसका रावन का असली नाम था दस ग्रिव मंदावी मंदावी का सरने में दस ग्रिव मंदावी दोस्तो ये तो वही बात हो गई खोदा पहाड निकली चुहिया गूगल में एक बड़ी फोटो दिखाए थी बड़ी मूर्थी दिखाए थी जिसके लिए मैं यहाँ पर आया हूँ लेकिन मैंने जानकरी लिए है कि हाँ यह बिश्वाग गाउं है और लंकापती रावन इसी गाउं में पैदा हुए थे चलिए आगे मैं जानकरी और हासिल करता हूँ और जो भी सचाई होगी आपको पताऊंगा धन्यवाद जै स्री राम भारत माता की जै जै हिंद